Safety sign, sign board, स्वास्थ्य संकेत, आदेशात्मक चिन्ह, चेतावनी चिन्ह आदि क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, कैसे इनकी पहचान की जाती है, इन सभी टॉपिक पर आज अपने बात करेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पंकज और आप देख रहे हैं fire guru. चलिए शुभारंभ करें। साइन का मतलब एक ऐसा संकेत जिसके द्वारा हमें पता लगता है कि किस एरिया में जाने से पहले इक्विपमेंट पहनना है या इस एरिया में जाना मना है। खतरा, चेतावनी, आदेश, सूचना आदि के बारे में बताते हैं। साइन का मतलब ये सिग्नेचर वाला साइन नहीं है, यह एक चिन्ह है, एक बोर्ड है जो अपने को दिखाता है कि चेतावनी है या खतरा है। जैसे हॉस्पिटल के लिए प्लस का साइन रहता है, किसी साधन या किसी व्यक्ति विशेष को रोकने के लिए स्टॉप का साइन रहता है, जैसे नो स्मोकिंग, नो ड्रिंकिंग इत्यादि। कुछ सिंबल के बारे में तो हम सभी जानते हैं, लेकिन बहुत से सिंबल ऐसे हैं जिनके बारे में हमें नहीं पता या हम देखते तो हैं लेकिन उन्हें देखकर भी अनदेखा कर देते हैं या ध्यान नहीं देते। safety sign जैसे नाम से ही स्पष्ट है, सुरक्षा के लिए, safety के लिए बनाए गए सिंबल जो आकृति व रंग के हिसाब से अलग-अलग होते हैं। वैसे तो यह साइन बहुत हैं, लेकिन मुख्यतः इन्हें चार भागों में बांटा गया है। प्रोहिबिशन साइन निषेधात्मक चिन्ह, मैंडेटरी साइन आदेशात्मक चिन्ह, वार्निंग साइन चेतावनी चिन्ह, इंफॉर्मेटिव इमरजेंसी एस्केप या फर्स्ट एड साइन आपातकालीन सूचनात्मक या प्राथमिक चिकित्सा। पहला है प्रोहिबिशन साइन निषेधात्मक चिन्ह। निषेधात्मक चिन्ह का मतलब अनऑथराइज्ड कार्य को मना करने के लिए या फिर उन सभी कार्यों को मना करना जो उस स्थान में करना निषेध है। इसलिए इन चिन्ह का मतलब डू नॉट स्टॉप या नॉट अलाउड होता है। जैसे नो स्मोकिंग जोन में नो स्मोकिंग साइन का बोर्ड लगा होता है। इस प्रकार के चिन्ह को निषेधात्मक चिन्ह कहते हैं। इनकी बनावट गोलाकार होती है जिसके ऊपर लाल रंग का क्रॉस लगा होता है। इसका बैकग्राउंड सफ़ेद रंग का होता है तथा उसके ऊपर काला संकेत चिन्ह अंकित होता है। धूम्रपान न करना, आग न जलाना, जलती आग को पानी से न बुझाना, डू नॉट टच आदि निषेधात्मक चिन्ह के अंतर्गत आते हैं। कार्य करने से पूर्व तथा बाद में इन चिन्हों द्वारा आदेश दिया जाता है। दूसरा है मैंडेटरी साइन आदेशात्मक चिन्ह। आदेशात्मक चिन्ह का मतलब ऐसे चिन्ह जो हमें आदेश देते हैं, जैसे किसी मशीन को चलाने से पहले उसकी बेसिक जानकारी लेना, जैसे किसी बाइक को चलाने से पहले हम देखते हैं गियर ऊपर की तरफ लगता है या नीचे की तरफ, इसके अलावा ब्रेक इत्यादि को चेक करते हैं। तो इन सभी के लिए बेसिक इन्फॉर्मेशन की जानकारी होना ज़रूरी है।
ये वे साइन होते हैं जिनमें कार्य करने से पहले इनकी पालना करनी ज़रूरी होती है। जैसे हिल क्लाइंब के लिए हार्नेस का यूज़ करना ज़रूरी है। तो यह सभी साइन आदेशात्मक चिन्ह के अंतर्गत आते हैं। यह चिन्ह भी गोलाकार होता है, लेकिन इसका बैकग्राउंड नीला होता है और इसके ऊपर सफ़ेद रंग का आदेश चिन्ह अंकित होता है, जो दस्ताने, हेलमेट, चश्मा, शूज आदि पहनने का आदेश देते हैं। कार्य करने से पूर्व तथा बाद में इन चिन्हों द्वारा आदेश दिया जाता है। नेक्स्ट है वार्निंग साइन, चेतावनी चिन्ह। इन चिन्हों से आने वाले खतरे की जानकारी दी जाती है, जैसे बिजली के झटके, आग का खतरा इत्यादि। इसके द्वारा खतरे की संभावना, बचाव की सलाह तथा सावधानियों का प्रयोग करके जरूरी सूचना प्राप्त होती है। इस तरह के वार्निंग साइन त्रिभुज के आकार के होते हैं। इसके तीन कोण होते हैं तथा यह समबाहु त्रिभुज होता है। इसका बैकग्राउंड पीले रंग का होता है तथा इसके ऊपर अंकित चिन्ह तथा इसकी बॉर्डर काले रंग की होती है। यह चिन्ह पावर हाउस या पावर हाउस से आ रही लाइन जहां ट्रांसफार्मर लगे होते हैं वहां पर लगाए जाते हैं। इस प्रकार के चिन्ह को चेतावनी चिन्ह बोलते हैं। अगला है इंफॉर्मेटिव साइन, जिसे रेस्क्यू साइन या फर्स्ट एड साइन भी बोलते हैं। सूचनात्मक चिन्ह द्वारा सुरक्षा संबंधी जानकारी दी जाती है, जैसे अगर आग लगती है तो बाहर कहाँ से निकलना है, या हॉस्पिटल के लिए प्लस का निशान होता है जिससे पता लगता है हॉस्पिटल वहाँ है, रास्ते के बारे में भी बताता है। इस प्रकार के इंफॉर्मेटिव साइन या रेस्क्यू साइन वर्गाकार या आयताकार होते हैं। इनका बैकग्राउंड हरा होता है तथा इसके ऊपर सफ़ेद रंग का चिन्ह अंकित होता है। ये थे संकेत चिन्ह। इस प्रकार और भी बहुत से संकेत चिन्ह होते हैं, जैसे फायर इक्विपमेंट के लिए, फायर एग्जिट के लिए, केमिकल के लिए या हैजार्डस केमिकल के लिए। तो इस प्रकार यह बहुत अलग-अलग तरह के आते हैं। इन साइन को समझने के लिए इस डायग्राम को देखें। जितने भी कोड या साइन बोर्ड होते हैं वे लगभग तीन शेप के ही होते हैं, जो गोलाकार, त्रिभुज व आयताकार होते हैं। आयताकार वाले वर्गाकार भी होते हैं, यानी जो साइन आयताकार होते हैं उनमें से कुछ वर्गाकार भी होते हैं। और लगभग साइन चार कलर के ही होते हैं, जो red, yellow, green and blue है। जो फायर इक्विपमेंट के साइन होते हैं वे सभी रेड कलर के होते हैं तथा वर्गाकार या आयताकार शेप के होते हैं। लेकिन फायर एग्जिट या safety जोन या फर्स्ट एड के जो साइन होते हैं वे ग्रीन कलर तथा आयताकार या वर्गाकार होते हैं। अगर यह टेबल याद है तो अपने सभी साइन बड़ी आसानी से याद रख सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और इस तरह की और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई डाउट है या कोई सुझाव मेरे लिए है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं उस पर ध्यान ज़रूर दूंगा। और देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।